मेरे पेज पर फैमिली मेंबर्स अगर कोई देख रहे तो न्यूट कर लीजिए क्या आवाद इनने क्या कही जब मोगबंदी करें ना भायो भेनों मित्रों कहकर सारी ले गिया बोड और बच्चों की गुल्वक भी ले गिया और बंद कर दिये नोड वाव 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 बहुत बड़ी है बहुत बड़ी है इसके बाहन ही होचा देंगे अब हम बहुत तरफ पर ढ़र आधा है अपका लाल के लिए भागते भागतेंगे अपके ताले को हची अच्छी जै बीम नमो बधाय आज हम लोग रात को निकले हैं गाजीपूर बॉर्डर के आपको दुख्चे दिकाने के लिए तो पीछे तो पुलीसों का काफिला लगा हुआ है तरही सारे पुलीस आप देख सकते हैं मेरे पीछे सारे पुलीस यहां पर अपनी अपनी गाड़िया लेकर आए है एक तरफ पुलीस है दूसरी तरफ किसान है और किसानों की रैली यहां से जो निकलेगी यहां से और मैं तो निकला हूँ 10-15 किलो मीटर और लंबी रैली है यहां पर 8 डिगरी सिल्सियस है लेकिन जो गर्मी यहां की महौल की है वो गर्मी तो आपको ख़ी नहीं मिलेगी 8 डिगरी सिल्सियस में भी यह गर्मी है तो यह किसानों का अंधोलन पूरे देश बर से किसान यहां पर आ रहा है इद्रेश के देश के किसान, देश के स्विधान को, देश के लोग कंत्र को बच्चाने के लिए किस तरह से आ रहा है गाओ गाओ में से, हर एक स्टेट में से, इस अब हमारे किसान भाई है, यहाँ पर, और पुलीस वालों ने इतना शडियंत्रे कर रखा है कि डिजल नहीं दे रहे है, पेट्रोल नहीं दे रहे है, दिक्टते बहुत खड़ी कर रखी है, मेरे सामने इतनी लंबी लाइन लगी है, कि मुझे लगता है, मुझे अगर इस लाइन के स्टार्टिंग में पहुचना है, तो सुबह हो जाएगी, मैं आपको फिर एक बार दुश्य दिखाता हूँ, कि इस तरह से सिर्फ और सिर्फ भारत के जंडे को लगा कर ये किसान यहाँ पर रैली कर रहा है, और जो लोग कहते हैं कि ये किसान देश द्रोई है, देखो, देश के फ्लैक को लेकर ये किसान चल रहा है, बाबा साब के सविधान को लेकर ये किसान चल रहा है, देखिए यह एक एक ट्रैक्टर पास-पास-दस-दस मिनिट के बाद फोड़ा हिल रहा है यह ट्रैक्टर मैंने आपको पीछे दिखाया था वहीं दस कदम भी नहीं चला कि यहाँ पर आकर फिर उप्या मेरे पेज पर फैमिली मेंबर्स अगर कोई देख रहे तो म्यूट कर लीजिए क्या आवाद मैंने क्या कही जब मोड़बंदी करी ना भाईयो बहनों मित्रों कहकर सारी लेगिया बोड़ और बश्चों की गुल्वक भी लेगिया और बंद कर दिये नोड़ वावावावाव पां, बहुत बटी है, बहुत बड़ी हhui है.. उसकी बहा ही शुटाते हैंगे अपने बहुत कर अपर भी भरतीया थाहार ह हकता है, अब का लाल के बहुत बहुत कर दो बयhã को पर लेचिए हैंगे लटाल क सरिकैश निदा अज 2 पर शाउन हो या फिर कठा एक किसान आज पहली बार भारत के प्रजासत्ताक दीन को बनाने में खुछी महसूस हो रही है क्योंकि इतने सालों तक हम चोरों को सुन ले आ रहे थे भारत के प्रजासत्ताक दीन में आज सही माईनवे में लगता है कि ये प्रजासत्ताक दिन हमारा है पुनता चड़ता एकरिवार पामे जावे सठी जान फुनता चड़ता एकरिवार पामे जावे सठी जान एक बार जिन्दगी में आप लोगों को किसान अंदोलन में आकर देखना चाहिए क्या जड़वा है किसान होवे असी रवां घेवे ले करना असी निचड़ना हूँ तू करना जोगी कर ले मंग पुरी जत्तक ना होवे असी रवां घेवे ले तरना असी निचड़ना हूँ तू करना जोगी कर ले फिच्छे हुड असी निचड़ना मोग तो असी निड़ना जागोठा एक ती सान फुनता चड़ता एकरिवार पामे जावे सठी जान फुनता चड़ता एकरिवार पामे जावे सठी जान सठका दे कोने कोने ते अपना डेरा लाया यूपी पजा भर्याना से ठी किकी सान है आया सठका दे कोने कोने ते अपना डेरा लाया यूपी पजा भर्याना से ठी किकी सान है आया सुलीत तु गल्चर गारा, फिर ना केना तो बारा, सिंगारू बेचार होनता छड़ता एकरिबार, आमे जावे साथी जार ओन का छड़ता एकरी पारी आमे जावे सटी जार प्रिवेदा सरकार दा ऐसी सड़ा हक जमारा सड़का दे दोडा दोडा सड़े पुड़े हनु मारा गईयाने मिट्टी चड़ती गईयाने दुनिया चड़ती रहंता करी जरी कार होनता छड़ता एकरी पारी पामे जावे सटी जार होनता चड़ता एकरी पामे जावे सटी जार होनता चड़ता चड़ता पामे जावे सटी जार अगर आप जारें आप मारें तरह नहीं तरह आपने बाद डीजल को एन नहीं जैज़ेंगे अरे लाएं डीजल लंगर से डीजल बहुत है अगर बोदी को अपने काड़ी में डीजल नहीं मिल रहा तो वे लंगर से ले सकते हैं कर दो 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 काल में प्ट्रोल पंप है जरन है ते रिजिल में वो विक्तानों के ट्रेक्टर को देखे प्ट्रोल नहीं दे रहे ना दीजल नहीं दे रहे की एब मज़िया चाहिए कि अ कि कर दुर दुर था कर दो कर दो कि अटेंग जगए जगएे जगए। टुछ कि इंगए। हैंसे जगए। खरेंग चाहाा!!!! पाल कि अपफ़ा जगए। पुछ आशी बदू़ा उब लगए। कितायों था dt. का च साथ हुआ। जुआ जुआ। ऩका चीक पर सुख़ का च अ nom रहा जुआ प्पराइब ओया फिर गठाए किसाम दिली दा ओया चकजाम दालिया पाण परके आई लणिया चित पादी आई एक होया इंदुस्तान हूनता छड़ता एकरवार पामे जावे सटी जान लाघरा आप में जानर हून होवेड़ा को किसानों के अलग अलग तेंस में अलग अलग किसानों से बात करेंगे किसे है कि कल सुबे से ही रैली शुरू हो जाएगी और इतनी सारे टैक्टरस यहां आ रहा है अरियाना से राजस्तान से उत्तर प्रदेश से दस-दस हजार प्रैक्टरस एक टाइप निकले हैं कल का जो महाल होगा वो देखने जैसा होगा और हर एक अंदुलन कारी को जो पूमेट चलाते हैं उन्हें बहुत कुछ सीखने जैसा है इस आंदुलन से किसानों ने इतना बड़ा अंदुलन ऐसे लोगों के नाख में दम करकर रखा है कि कैसे वो अपने इस बात पर अड़े ह अगर आप चाहते हैं गरीब हर बंचीत इंसान के वाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का पटन दोबारा ना बोलें देखते हैं बहुत निर्कन ने हुए